इस देश में एक ही नेता है नीतीश कुमार, कि देश के सारे विपक्षियों को एकजुट करने में सक्षम हुए हैं।
आपके जो नेता है जिनको नीतीश कुमार को आप सर्वमान्य नेता बता रहे हैं, उनके जो तरीके रहे हैं पीछे में चौंकाने वाले, कभी राजद के साथ, कभी भाजपा के साथ, फिर आना जाना तो लगा रहता है। तो इस तरह के अगर बयान और कयास आते हैं तो इस पर आपको घबराना नहीं चाहिए, साफ साफ बताना चाहिए कि प्लानिंग क्या है जदयू का।
बिहार में मुख्यमंत्री के कुर्सी पर इन लोगों के हाड़ में हल्दी लगने वाला नहीं है।
2023 का साल समाप्त हो चुका है और आज 2024 का पहला दिन है, यानी यानी एक जनवरी है। और एक जनवरी को हर साल बक्सर में जदयू की ओर से, खास करके जदयू के जिला अध्यक्ष अशोक यादव की ओर से मैत्री भोज का आयोजन किया जाता है। आप जो ये तस्वीरें देख रहे हैं सामने, ये मैत्री भोज में आए हुए लोग हैं। इसमें तमाम राजनीतिक दल के लोग, तमाम सामाजिक लोग सभी यहाँ पे मौजूद हैं। हालाँकि इसके कई मायने हैं, लोग यह कहते हैं कि यह मैत्री भोज है, लेकिन इसके पीछे एक कोशिश रहती है कि किसी तरीके से पार्टी को मजबूत किया जाएगा, एक मंशा रहती है जो होना लाजमी भी है। फिलहाल 2024 जो है राजनीतिक वर्ष है, क्योंकि देश में लोकसभा चुनाव होना है और इस दौर में इंडिया गठबंधन अस्तित्व में आया है, तो उसको लेकर के भी खींचतान शुरू है। कई स्तर पे लड़ाइयाँ जारी है, अपने राजनीतिक वजूद को लेकर के लड़ाइयाँ जारी है, एक बड़ी लड़ाई जो लोकसभा चुनाव होना है उसको लेकर भी जारी है। फिलहाल इन तमाम मुद्दों पर हम बात करने के लिए हमारे साथ जदयू के जिला अध्यक्ष अशोक यादव है, हम इनसे बातचीत करेंगे और समझेंगे क्या मकसद है सर आज इतने लोगों को बुलाने का और भोज आयोजन करने का।
सबसे पहले तो 2024 के पहला दिन है। आपके और आपके पूरे चैनल को और आपके पूरे दर्शक को हार्दिक स्वागत अभिनंदन करते हैं। देखिए, ये मैत्री भोज है। हमको लगता है कि बारह, तेरह, चौदह साल से ही चल रहा है और जैसे जैसे इसका दिन बढ़ते जा रहा है, इसका बेहतरी ढंग से और माने प्रदर्शन होते जा रहा है। और हम लोग भी चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा सारे सामाजिक पार्टी, सारे दल के लोग जो हमसे वैचारिक रखते हैं संबंध, सब लोग से हम आग्रह करते हैं कि आज के बैठ भोज में आवें और साल के पहले दिन भोज खाएँ और एक साल तक ऊर्जावान रहे, ऊर्जान्वित रहे। इसी के लिए भोज का आयोजन किया जाता है। इस भोज के आयोजन में राजनीति का कोई मकसद नहीं है। आ, ऐसे तो दस गो लोग जुटेंगे तो राजनीति होगी ही, लेकिन इसमें इसका कोई उद्देश्य नहीं होता है। ये बस सिर्फ नए साल के उमंग में ये भोज आयोजित किया जाता है।
बिल्कुल, आप अभी <clears throat> दिल्ली से लौटे थे, एक बड़ा उठापटक हुआ है जदयू में, खास करके जो लीडरशिप की बात कही जाए जो राष्ट्रीय स्तर पे, उसमें चेंजेस हुए हैं, उसमें बदलाव हुआ है। क्या कुछ इसके मायने? आप तो दिल्ली गए भी थे, वहीं से लौटे हैं, क्या समझ में आ रहा है?
देखिए, साफ साफ हम कहना चाहेंगे कि हमारे पार्टी में एक सिंगल नेता है जो हम सारे लोग, चाहे बड़े नेता हो या छोटे नेता हो, सबके नेता, सर्वमान्य नेता है नीतीश कुमार। और उनके नेतृत्व में चाहे राष्ट्रीय अध्यक्ष रहें या नहीं रहें, उनके नेतृत्व में सारी पार्टी का सिद्धांत, नीति सिद्धांत सब कुछ चलता है और हम लोग उन्हीं में विश्वास करते हैं।
और उस विश्वास को लेकर के बिहार में हम लोग 18 साल से शासन कर रहे हैं, सत्ता चला रहे हैं। और हम लोगों का सिर्फ मुख्यमंत्री जी का बस एक ही विजन है, पार्टी का एक ही विजन है, कार्यकर्ता का एक ही विजन है कि किसी भी परिस्थिति में राज्य का, देश का विकास हो।
नहीं, जो नेतृत्व जो बदला है उसका पार्टी पे, संगठन पे क्या प्रभाव पड़ेगा?
कहाँ बदला है?
कई पहले ललन सिंह राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, अब आपके नीतीश कुमार बन जाएँगे, तो बदला तो है ना।
लोग को यही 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 तो हम कह रहे हैं कि राष्ट्रीय अध्यक्ष चाहे नीतीश जी रहे, चाहे पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन जी रहे, अंतर कहाँ है? कभी कोई अंतर नहीं रहा है, कोई बार फर्केट नहीं है, सब लोग एक हैं। और हमारी पार्टी एक मूल रूप से एक नेता के नेतृत्व में काम करती है, इसलिए चाहे नीतीश जी रहें, चाहे राष्ट्रीय पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन जी रहें, कोई अंतर पड़ने वाला नहीं है। जो संगठन को वो चलाते थे उसी संगठन को अपने ढंग से, बेहतरीन ढंग से माननीय मुख्यमंत्री जी चलाएंगे। और माननीय मुख्यमंत्री जी को राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने का बस एक फ़ायदा जरूर है कि वो मुख्यमंत्री के कुर्सी पर रहते रहते देश की राजनीति में अपनी अहम भूमिका निभा सके। राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं तो स्वाभाविक चीज़ है कि देश की राजनीति में अपनी भूमिका निभाएंगे।
उस पर हम उस पर हम आएंगे, लेकिन एक बात कही जा रही है अंदर खाने से कि ललन कुमार, ललन सिंह का जो है राजद से काफ़ी करीबी बढ़ गई थी, कहीं ना कहीं कई चीज़ें दिख रही थी शायद इस तरीके से, उन पर दबाव बनाया गया और उनको हटाया गया।
हम तो ये कहते हैं कि जो लोग कहता है कि राजद से नज़दीकियां बढ़ गई है, राजद के साथ हम सरकारें चला रहे हैं, तो नज़दीकियां बढ़ने और घटने की कहाँ सवाल है?
नहीं, आप तो भाजपा के साथ भी सरकार चला रहे थे, फिर आज आरोप लगाते हैं क्या कि भाजपा ने हमें कमजोर कर दिया, खोखला कर दिया, तो शायद वही डर तो यहाँ नहीं सता रहा ना कि राजद से नज़दीकी बढ़ेगी तो ये भी कमजोर कर देंगे।
जी नहीं, जी नहीं, उस तरह का कोई मामला नहीं है। उस समय भी नहीं मामला था और इस समय भी नहीं मामला है। भारतीय जनता पार्टी को कोई काम करना नहीं है देश में। आप ये भी जानते हैं कि महंगाई कम करने के लिए सरकार में आ गई, बेरोजगारी कम करने के लिए सरकार में आ गई, देश के लोगों को तो लोग ठग लिया, लेकिन आज क्या स्थिति है देश का आप देख रहे हैं। और हमारा सिद्धांत, हमारा नेता का सिद्धांत सिर्फ एक ही है, एक ही विजन पर काम करते हैं कि किसी भी कीमत पर, चाहे जिस गठबंधन में हम रहें, विकास मेरा मूल मकसद है। विकास से समझौता किसी के साथ नहीं करते हैं।
क्या आपको लग रहा है?
लेकिन जो आप लोग सवाल उठा रहे हैं कि गठबंधन चेंज होने का, इसमें रत्ती भर कहा जाए तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता है।
हाँ।
और हम तो ये कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के जो लोग इस तरह का हवा बनाए हुए हैं देश में, बिहार में मुख्यमंत्री के कुर्सी पर इन लोगों के हाड़ में हल्दी लगने वाला नहीं है। हम जिस गठबंधन के साथ हैं उस गठबंधन के साथ पक्के इरादे के साथ हैं और उसके साथ हम काम करेंगे, आगे भी काम करेंगे, पीछे भी काम कर रहे हैं।
सर, गठबंधन में तो भी खींचतान चल रहा है ना नेतृत्व को लेकर के, कौन संयोजक बनेगा इंडिया गठबंधन का। जब से कांग्रेस दो तीन राज्यों में हारी है, आपके तमाम बड़े नेताओं का ये बयान आ रहा है कि नीतीश कुमार को नेतृत्व मिलना चाहिए, जबकि इसको लेकर कांग्रेस तैयार नहीं है अभी।
पार्टी के नेता का बयान आ रहा है, हम भी मांग करते हैं कि माननीय मुख्यमंत्री जी को प्रधानमंत्री के रूप में घोषित करना चाहिए, लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी कभी नहीं कहे कि हम संयोजक बनेंगे, हम प्रधानमंत्री बनेंगे। उनका सिर्फ एक ही मकसद है कि 2024 में भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन जो है, इंडिया एनडीए गठबंधन जो है, किस तरह से पराजित हो, इसी पर वो काम कर रहे हैं और इसी पर आज भी हम लोग लगे हुए हैं, कल भी लगे रहेंगे, उसमें कहीं कोई प्रश्न नहीं है। और गठबंधन जो इधर उधर करने की जो लोग बात कर रहा है, इसमें कहीं सच्चाई नहीं है। ये सब अब कहेंगे तो आपको भी बुरा लगेगा, आपका मामला नहीं है, लेकिन मीडिया का यह सुनियोजित, भारतीय जनता पार्टी का सुनियोजित आई पैमाना है, आंकड़ा है, या उनका सुनियोजित ढंग कहिए, उन्हीं का है, बार बार की कहीं कुछ नहीं है।
नहीं, आपके जो नेता है जिनको नीतीश कुमार को आप सर्वमान्य नेता बता रहे हैं, उनके जो तरीके रहे हैं पीछे में चौंकाने वाले, कभी राजद के साथ, कभी भाजपा के साथ, फिर आना जाना तो लगा रहता है। तो इस तरह के अगर बयान और कयास आते हैं तो इस पर आपको घबराना नहीं चाहिए, साफ साफ बताना चाहिए कि प्लानिंग क्या है जदयू का।
कोई प्लानिंग नहीं है। हम लोग जिस गठबंधन के साथ उस गठबंधन में सरकार चला रहे हैं, उस गठबंधन के साथ रहेंगे, उसके साथ जरेंगे मरेंगे, उसी के साथ रहेंगे, कहीं नहीं जाने वाले हैं।
इस बार कहीं नहीं जाने वाले। अच्छा, एक और अ, सवाल जो कहा जा रहा है अभी, अ, तमाम जो लोग हैं पीएम को लेकर के बात कही जा रही है, ममता बनर्जी ने, आम आदमी पार्टी के जो नेता अरविंद केजरीवाल, उन्होंने खड़गे जी को लेकर के पीएम का मटेरियल बताया कि अगर ऐसा रहता तो अच्छा रहता। आप लोग कितना सहमत हैं इनसे?
इस गठबंधन में दो ही लोग नहीं ना हैं, इस गठबंधन में और लोग हैं।
और लोग तैयार होंगे तब माना।
अभी तो बाकी सब सीरियल बाकी है, अभी तो शुरू हुआ था। एक बात तो तय मान लीजिए कि इस देश में एक ही नेता है नीतीश कुमार, कि देश के सारे विपक्षियों को एकजुट करने में सक्षम हुए हैं। कोई नहीं चाहता था और किसी का ये सोच भी नहीं रहा था, लोग किसी के बारे में सोच भी नहीं था कि सारे विपक्षी को एक प्लेटफॉर्म पर कैसे लाया जाए, कोई नहीं सोचता था।
भाजपा भाजपा तो यही कहती है ना कि नीतीश कुमार का मानना है कि एक, आप जैसे कहें कि नीतीश कुमार एक ही नेता है देश में जो बड़े नेता है, इसी तरीके से ममता बनर्जी कहती है, इसी तरह से स्टालिन कहते हैं, इसी तरह से केजरीवाल कहते हैं। तो भाजपा तो इसी से आश्वस्त है कि आप सब लोग अपनी दावेदारी को सबसे मजबूत पेश करने में कहीं ना कहीं गठबंधन को डुबो देंगे, गठबंधन नैया को डुबो देंगे।
ये, ये बात तो आप लोगों के तर्क का मामला है, हम लोगों में ये सब मामला नहीं है। हाँ, हम लोग एकदम एक साथ हैं।
इस बार साथ है आप लोग।
हम लोग चाहते हैं कि किसी भी परिस्थिति में 2024 में नरेंद्र मोदी का सफाया कैसे हो, सिर्फ उसी विजन पर हम लोग काम करते हैं। इसके अलावा हम लोग के पास कुछ नहीं है। नीतीश कुमार जी न कहे हैं कि हम प्रधानमंत्री के उम्मीदवार हैं, न एनडीए के संयोजक के उम्मीदवार हैं। कार्यकर्ता हम हैं, हम उल्लास में हम चाहते हैं कि हमारा नेता वहाँ तक पहुँच जाए। हमारी बात है कि वहाँ तक पहुँच जाए, सब कार्यकर्ता ही चाहता है कि हमारा नेता वहाँ तक पहुँच जाए। लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी का ये मसला नहीं है, मुख्यमंत्री जी का कोई ऐसा कोई नियत है, सिर्फ उनका नियत यही है कि 2024 में किस तरह से नरेंद्र मोदी को परास्त किया जाए, इसी नियत पर वो काम करते हैं।
आखिरी सवाल कि क्या अगर नेतृत्व तो नहीं मिलता है, संयोजक नहीं बनाया जाता नीतीश कुमार को, तब भी जदयू इंडिया गठबंधन में शामिल रहेगी?
नेतृत्व का कहाँ बात अभी उठ रहा है?
नहीं, बात उठ रही ना, आप अभी बयान दिया आपने, इससे पहले भी कई नेताओं का आ रहा है।
हम लोग तो सिर्फ ही हम सब हम हम कह रहे हैं कि हम लोगों का मानना है, हम लोगों का मानना है कि हमारा नेता बड़ा नेता बन जाए।
हाँ,
मुख्यमंत्री जी का मानना नहीं है। मुख्यमंत्री जी बस यही चाहते हैं कि 2024 में नरेंद्र मोदी का कैसे सफाया हो, इसी पर वो काम करते हैं।
तो माना जाए ना कि नेतृत्व तो नहीं मिलेगा तब भी आप लोग साथ है, ये माना जाए ना।
गठबंधन सिर्फ एक आदमी से नहीं ना होता है, गठबंधन जो लोग जीत करके आएंगे वो तय करेंगे। उस समय क्या होगा नहीं होगा उस पर हम लोग अभी वो भी हाँ सब सब निर्णय हम लोग साथ हैं कि जो इंडिया गठबंधन जो निर्णय करेगी उसका हम लोग साथ हैं।
जो भी निर्णय होगा आप लोग साथ है, साथ है ना? तो ये है अशोक कुमार यादव जो जदयू के जिला अध्यक्ष है। ये चौदह पंद्रह सालों से इस तरह का भोज आयोजित करते रहते हैं। इसके अलग अलग मायने हो सकते हैं, लेकिन फिलहाल जो देश में राजनीति है उस पर इन्होंने खुल के कहा कि हमारी कोशिश है कि हमारे नेता आगे बढ़े, संयोजक बने, ये हर कार्यकर्ता चाहता है, लेकिन हम लोग किसी भी हाल में किसी भी हालात में इंडिया गठबंधन के साथ है और नरेंद्र मोदी को मुंहतोड़ जवाब देंगे आने वाले लोकसभा चुनाव में। मैं बक्सर से विमल कुमार।